ईदगाह फायर स्टेशन पर अग्निशमन द्वितीय अधिकारियों ने फायर कर्मियों को प्रशिक्षण दिया। इस दौरान मशीन से बिल्डिंग का धुआं निकालकर आग बुझाने के तरीके बताए गए। इस तरह का प्रशिक्षण समय समय पर फायर कर्मियों को सीएफओ के निर्देशन में दिया जा रहा है।
दिनों दिन बढ़ रही आग की घटनाओं को लेकर फायर विभाग भी अलर्ट हो गया है। फायर कर्मियों को प्रशिक्षित किया जा रहा है। अग्निशमन और आपात सेवा कमिश्नरेट आगरा में मुख्य अग्निशमन अधिकारी के निर्देशन में प्रभारी अग्निशमन द्वितीय अधिकारियों ने ईदगाह फायर स्टेशन पर फायर कर्मियों को प्रशिक्षण दिया। फायर कर्मियों को smoke exhauster system, high pressure breathing, air compressor, BA set, cutting tools, combi tools उपकरणों का प्रयोग करने के बारे में जानकारी दी गई। बताया गया है कि बिल्डिंग में भीषण अग्निकांड के दौरान स्मोक एग्जॉस्टर सिस्टम से धुआं निकालकर आग बुझाने के तरीके बताए गए। धुएं में आग बुझाने में फायर कर्मियों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। इस वजह से मुख्यालय ने फायर विभाग को स्मोक एग्जॉस्टर सिस्टम के साथ अन्य उपकरण उपलब्ध कराए हैं। आप देख सकते हैं फायर कर्मी किस तरह से अधिकारियों से प्रशिक्षण ले रहे हैं। सीएफओ देवेंद्र कुमार सिंह का कहना है कि इस तरह का प्रशिक्षण समय समय पर फायर कर्मियों को दिया जाता है, जिससे आग बुझाने में किसी भी तरीके की परेशानी नहीं होगी। ईदगाह के साथ अन्य फायर स्टेशनों पर दमकलों के साथ उपकरण उपलब्ध कराए गए हैं। इसके साथ ही उपकरणों का प्रयोग करने का प्रशिक्षण भी दिया जा रहा है। हाल ही में ट्रेनिंग करके लौटे रंगरूट को इस तरह का प्रशिक्षण देना आवश्यक हो गया है। इसके लिए अग्निशमन अधिकारियों को प्रशिक्षण देने के लिए सीएफओ ने निर्देशित किया है। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।